हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस all-in-one चैनल में दोस्तों सबसे पहले सभी दोस्तों को सभी मित्रों को दिवाली की धेड़ सारी शुबकामना है और आज हम बात करेंगे ओ और ओपी से रिलेटेड जो है कुछ अपडेट्स की और ओपी से रिलेटेड कुछ अच्छ तो यह काफी दुना बात ओर ओपी से रिलेटेड अपडेट आया है तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस important अपडेट के बारे में अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जि different tables में changes थे उन tables में इसलिए change किया गया था क्योंकि दो rank का जो calculation होता है वो थोगा differ कर रहा था इसलिए है बहुत सारे tables में change किया गया था वो tables का mean मक्सद यह होता है कि उस table के base पे minimum pension और maximum pension के साब से pension calculate की जाती है अब basically जो है पिछले दो दिन पहले जो है सभी ex-servicemen ने Congress President जो है राहूल गांदी से जो है meeting की है और क्योंकि अभी तक OROP लागू नहीं हो पाया है तो अब जो है राहूल गांदी ने जो है यह आश्वस्त किया है कि 2019 में जैसी Congress की सिरकार बनती है उनका पहला जो सबसे important म जो है यह लंबिद है तो इसी प्लक्ष में जो है सारे ex-servicemen ने राहूल गांदी से जो है मुलाकात की है और राहूल गांदी ने कहा है कि जो अभी जो भी नुकसान हुआ या जो भी घपले हुआ है अगर वो पैसे बच जाते हैं तो अराम से वारोपी जो है implement किया जा सक और उनने कहा है कि सबसे पहला काम उनका यह हुगा कि वारोपी implement करें दोस्तों यह था important update अगर वीडियो पसंद आई तो like किजिए, share किजिए और subscribe करना न भोले, thank you for watching this video